डियर स्टूडेंट्स, आज हम गॉज और लीनो फैब्रिक पढ़ने जा रहे हैं। ऑल्दो एक इसका इसका पार्ट पोर्शन हम पहले भी करवा चुके हैं, लेकिन बीच में लॉकडाउन होने के कारण ये कंप्लीट नहीं हो पाया था, इसलिए मैं स्टार्टअप से आज इस लेक्चर को कम्प्लीटली फिर से ले रहा हूँ। जिन लोगों का छूटा था उनके लिए बहुत बेनिफिट है और इस लेक्चर को ध्यान ध्यान से समझने की बहुत ज़रूरत है, क्योंकि नेक्स्ट लेक्चर जो है वो special class of lino fabrics है। अगर इस लेक्चर में अगर प्रॉपरली अगर ध्यान नहीं दिया गया तो उसे समझना बहुत मुश्किल होगा, इसलिए बहुत ध्यान देने की ज़रूरत है। अब हम स्टार्ट करते हैं। Structure of gauze lino fabrics. Actually gauze और लीनो फैब्रिक बेसिकली परफोरेटेड स्ट्रक्चर्स होते हैं, जो ओपन और परफोरेटेड स्ट्रक्चर्स होते हैं। और बेसिकली यूज कहाँ कहाँ हो सकते हैं ये ये स्ट्रक्चर डेकोरेटिव पर्पज़ के लिए यूज हो सकता है, सर्जरी सर्जरी जो पट्टियाँ हैं वो उन्हें बनाने के लिए यूज होता है, और वेरियस मेडिकल सेगमेंट के अलावा और अदर यूजेस भी हैं जहाँ पे भी ऑर्नामेंटेशन पर्पज़ के लिए इसे हम यूज कर सकते हैं। इन स्ट्रक्चर्स में बेसिकली दो टाइप के थ्रेड्स होते हैं। वन पहले टाइप के थ्रेड होता है क्रॉसिंग थ्रेड्स, दूसरा होता है स्टैंडर्ड थ्रेड्स। इन दोनों का रेशियो डिफरेंट रेशियो में हम रख सकते हैं फॉर फैब्रिक स्ट्रक्चर को बनाने के लिए। ये क्रॉसिंग एंड्स और standard ends one is to one में भी हो सकते हैं, वन इस टू टू में हो सकते हैं, वन इस टू थ्री में हो सकते हैं, टू इस टू टू में हो सकते हैं, टू इस टू थ्री में हो सकते हैं। बट एसेंशियल कंडीशन ये है कि, कि जब हम इसकी डेंटिंग प्रोसेस करते हैं तो ये जो क्रॉसिंग एंड है और स्टैंडर्ड एंड है दोनों एक ही डेंट से होके पास होते हैं। तो अब हम चलते हैं, अब अपने सिंस दो टाइप के ये थ्रेड यूज होते हैं, एक तो क्रॉसिंग थ्रेड, एक है अपना नॉर्मली स्टैंडर्ड थ्रेड। दोनों थ्रेड के लिए अगर हमारा सेम टाइप का यार्न है और हमें कोई कॉम्प्लिकेटेड स्ट्रक्चर नहीं है तो दोनों टाइप के यार्न के लिए एक बीम यूज कर सकते हैं। अदरवाइज अगर दोनों का डिफरेंट काउंट है, डिफरेंट टाइप का स्ट्रक्चर है, कॉम्प्लिकेटेड स्ट्रक्चर है, तो हमें स्टैंडर्ड एंड के लिए अलग बीम लेनी पड़ती है और क्रॉसिंग एंड के लिए अलग बीम लेनी पड़ती है। ये डिपेंड अपॉन the structure है, ठीक है। और जो हमें है, जो स्टैंडर्ड एंड को हम कोई भी बीप दे सकते हैं बेसिकली, और जबकि क्रॉसिंग एंड स्टैंडर्ड एंड के अलोंग विद इंटरसेक्शंस करता है, इसे क्रॉसिंग देना एसेंशियल है। अब हम चलते हैं कि बेसिकली बनते कैसे हैं। ये जो जितने भी गॉज और लीनो स्ट्रक्चर हैं ये सारे डॉप स्ट्रक्चर हैं। डॉप क्या होता है, ये एक बेसिकली हाफ हील्ड होती है जो जो फुल हील्ड के साथ कनेक्टेड होती है।
ठीक है, अब हम क्या चलेंगे, एक ये अपनी, अब हम यहाँ देखते हैं ए में कंप्लीट, ये एक ये कंप्लीट हील्ड है, इसके बीच में हाफ हील्ड इससे हैंग है। ये जो हाफ हील्ड हैंग है इसे हम डाउप बोलेंगे। अब डाउप की कैटेगरी तीन टाइप से डाउप बन सकता है। एक तो इस तरीके से इंटरलूपिंग है, ए, ए जो, जो फास्ट हील्ड है उसके साथ इंटरलूपिंग है। दूसरे टाइप का डाउप बन सकता है, है बी टाइप का, जो इस तरीके से इंटरलेसमेंट होगा। तीसरा टाइप का इस तरीके से इंटरलेसमेंट होगा। अब जो अपना क्रॉसिंग एंड है वो इस डाउप के अंदर से होके जाता है। वो डाउप के अंदर से होके किस हिसाब से जा रहा है, जो तीर का निशान दिख रहा है ना, इस हिसाब से ये डाउप के अंदर से होके जा रहा है। ये क्रॉसिंग एंड है जो डॉट डॉट सा दिख रहा है। अब अगर हमारा suppose that crossing end during weaving process टूटता है तो ए स्ट्रक्चर में ये डाउप ए, अपनी जो कंप्लीट रीड कंप्लीट हील्ड है उसके साथ फास्टन रहेगा। बी स्ट्रक्चर में फास्टन तो रहेगा लेकिन ये टच हो जाएगा जहाँ पे मेंडिंग की गई है, तो इसे निकालने में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है। सी स्ट्रक्चर में क्या है, सी स्ट्रक्चर में अगर ये टूटेगा तो ये जो हाफ हील्ड है वो निकल के गिर जाएगी। तो, तो बेसिकली जो मोस्ट वाइडली स्ट्रक्चर यूज होता है during for formation gauze leno fabric और डाउप मैन्युफैक्चरिंग वो है ए टाइप ऑफ स्ट्रक्चर। अब जो डाउप है वो कितने टाइप के होते हैं, वो दो टाइप के डाउप यूज होते हैं नॉर्मली। एक तो टॉप डाउप, दूसरा बॉटम डाउप। अब हम इन्हें चलेंगे टॉप डाउप बॉटम डाउप क्या है। टॉप डाउप क्या है, जब, जब हमारा जो डाउप स्ट्रक्चर है वो, वो इसे हम एफ, एफ को जो कंप्लीट, कंप्लीट हील्ड फ्रेम है जिसे डाउप हैंग है उसे कहते हैं, हैं front crossing heeled. Doup front crossing heeled के बैक डायरेक्शन में अगर हैंग है और बॉटम साइड में हैंग है तो उसे हम क्या कहेंगे, बॉटम डाउप। अगर यही doup structure front crossing heeled के फॉरवर्ड डायरेक्शन में हैंग है और टॉप डायरेक्शन में हैंग है तो उसे हम क्या बोलेंगे, ए, ये बोला जाएगा top doup. Bottom doup top doup समझ में आ गया, I think इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए। अब हम आगे चलते हैं गॉज और लीनो ड्राफ्टिंग। गॉज और लीनो ड्राफ्टिंग नॉर्मल ड्राफ्टिंग से डिफरेंट है, तो इसे थोड़ा सा डिटेल में समझने की ज़रूरत है। अब हम इसे ड्राफ्टिंग को समझेंगे। हम बैक स्ट्रक्चर में पहले फिर से चले जाते हैं। ये ड्राफ्टिंग स्ट्रक्चर है जो गॉज और लीनो फैब्रिक में चार टाइप के हील्ड फ्रेम यूज होते हैं। एक तो डाउप है जिसे हम हाफ हील्ड कहते हैं, दूसरा फ्रंट क्रॉसिंग हील्ड है जी जिससे डाउप हैंग है, तीसरा बैक क्रॉसिंग हील्ड है, यह जो फ्रंट क्रॉसिंग हील्ड से एक निश्चित गैप पे रखी जाती है, क्योंकि जो क्रॉसिंग एंड है वो डाउप से हो निकलने के बाद बैक क्रॉसिंग हील्ड में जाता है। ठीक है, तो दोनों हील्ड अगर पास पास होंगी तो इंटेंगल होने के चांसेस रहेंगे इस एंड के, क्योंकि एक जो क्रॉसिंग एंड है वो दो हील्ड फ्रेम से जा रहा है, एक डाउप से जा रहा है, एक बैक क्रॉसिंग हील्ड से जा रहा है। और एक तीसरी है स्टैंडर्ड हील्ड, जो कि स्टैंडर्ड एंड को कंट्रोल करती है। अब हम इस स्ट्रक्चर को प्रॉपरली समझेंगे। अब अपना सबसे पहले है अपना एक क्रॉसिंग एंड। क्रॉसिंग एंड हमने बताया था दो टाइप के एंड यूज होते हैं, हैं gauge लीनो फैब्रिक में। एक तो होता है, ए, है क्रॉसिंग एंड, दूसरा स्टैंडर्ड एंड। जो अपना क्रॉसिंग एंड है वो डाउप से होके जाता है, जो कि फ्रंट क्रॉसिंग हील्ड में हैंग है। ठीक है, अब ये क्रॉसिंग एंड डाउप से हो जाने के बाद ये जाता है बैक क्रॉसिंग हील्ड के थ्रू। ठीक है, तो जो क्रॉसिंग एंड है वो दो टाइप के हील्ड फ्रेम से, एक डाउप से पहले फॉरवर्ड होगा, फिर इसके बाद इसके बाद बैक क्रॉसिंग हील्ड से फॉरवर्ड होगा। फिर इसके बाद जो स्टैंडर्ड एंड है, जो स्ट्रेट फॉर्म में हमें दिख रहा है, वो जाता है स्टैंडर्ड हील्ड फ्रेम से, जिसे हम एस से रिप्रेजेंट कर रहे हैं। ठीक है, अब हमारा अब हमारा मेन चीज़ ये है कि जो अपना क्रॉसिंग एंड है वो स्टैंडर्ड एंड के अगर हम बॉटम डाउप ले रहे हैं तो crossing end crossing end standard end के बिलो से होके जाएगा। ये आपको दिख रहा है ये डायग्राम में, ये क्रॉसिंग एंड है, ये स्टैंडर्ड एंड है, और ये जो क्रॉसिंग एंड है वो स्टैंडर्ड एंड के बिलो से होके ऊपर जा रहा है। अब हम जो क्रॉसिंग एंड है, क्रॉसिंग एंड को आगे हमने ईजर दिया है। ईजर क्या करता है, जब हमारा क्रॉस सेट बनता है, क्योंकि ये बिलो से होके जा रहा है, जब हमारे हील्ड फ्रेम फॉर एग्जांपल हम ये लेते हैं, जब हमारा हील्ड फ्रेम डी और एफ जो डाउप वाला ऊपर जाएगा तो ये जो स्टैंडर्ड एंड तो अपना बिलो में है, और ये जो ये वाला जो क्रॉसिंग एंड है वो नीचे से गया था, तो जब ये हील्ड फ्रेम ऊपर उठाएँगे तो जो क्रॉसिंग एंड है वो वो स्टैंडर्ड एंड उसे हिंडर करेगा, जिसके कारण इसमें टेंशन बढ़ने के चांसेस रहेंगे। तो ईजर क्या करता है, इस फुलक्रम के थ्रू इस टेंशन को रिड्यूस करता है, ये कंप्रेस हो जाता है। ये कंप्रेस हो जाने के कारण इसकी लेंथ को थोड़ा सा ईज कर देता है, लेंथ को थोड़ा सा छोटा कर देता है, जिससे ये टेंशन अपना नॉर्मल पोजीशन में आ जाता है, जिससे अपना क्रॉसिंग एंड टूटते नहीं है। ठीक है, तो ईजर का फंक्शन ही ये है। अभी हमने पढ़ा ये बॉटम डाउप में, अब हम पढ़ते हैं टॉप डॉब में। टॉप डॉब में हमने बताया था कि फ्रंट क्रॉसिंग हील्ड बैक में रहती है और जो डॉप है वो फॉरवर्ड डायरेक्शन में रहता है। तो फ्रंट क्रॉसिंग हील्ड बैक में है, डॉप फॉरवर्ड डायरेक्शन में है। जो क्रॉसिंग एंड की थ्रेडिंग की गई वो डॉप के थ्रू की गई, फिर इसके बाद बैक क्रॉसिंग हील्ड में गया, फिर स्टैंडर्ड हील्ड में स्टैंडर्ड एंड गया, और इस तरीके से थ्रेडिंग करने के बाद ये, ये जो क्रॉसिंग एंड है वो ईजर के थ्रू पास हुआ। अब अपना इसमें तो I think कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, हमने जो ड्राफ्टिंग सिस्टम है वो हमने समझ लिया। अब हमारा ईजर और स्लैकर का फंक्शन क्या होता है, हमने क्या बताया था कि ईजर और स्लैकर क्या करता है, जब क्रॉस शेड बनता है, ये क्रॉस शेड बन रहा है, क्रॉस शेड में ये बॉटम डाउप यूज किया है, क्रॉस शेड में क्या है, ये जो स्टैंडर्ड एंड है वो वो क्रॉस शेड के दौरान क्रॉसिंग एंड को टेंशन हाई कर देता है। जो टेंशन जब हाई होता है तो ये जो ईजर क्या करता है, जो ई है, जो स्टैंडर्ड एंड है वो उस नॉर्मल पोजीशन से जाते हैं और ये जो क्रॉसिंग एंड है वो ईजर के थ्रू होके जाता है। जब टेंशन हाई होता है तो ईजर रिलैक्सेशन देता है during for the with the help of lever and C process के द्वारा ये टेंशन को लूज करता है, जिससे नॉर्मल टेंशन बना रहता है। इसे हम देख सकते हैं। तो कभी भी क्रॉस शेड की कंडीशन में ईजर हमेशा काम करता है, ठीक है ना। अभी हम जब शेडिंग पढ़ेंगे तो हम और इसे इजीली समझ सकेंगे। हमारे शेड कितने टाइप के बन सकते हैं जो Gauge स्ट्रक्चर में, ये तीन टाइप के शेड बन सकते हैं। एक तो क्रॉस शेड, अभी हमने बॉटम डाउप लिया था, क्रॉस शेड कैसे बनता है। अब अपना जो अपना क्रॉसिंग एंड है वो स्टैंडर्ड एंड के बिलो से होके जा रहा है। जब हमारा हील्ड फ्रेम जो अपना फ्रंट क्रॉसिंग हील्ड है, फ्रंट क्रॉसिंग हील्ड जब ऊपर की डायरेक्शन में जाएगी, ऊपर की डायरेक्शन में जाएगी तो ये क्रॉसिंग एंड को जो स्टैंडर्ड एंड है वो फंस के थोड़ा सा टेंशन हाई कर देगा, तो इसे इससे जो सेट बनता है वो क्रॉस सेट बनता है, ठीक है। ये ओपन सेट स्ट्रक्चर है जो बनेगा जब अपनी बैक क्रॉसिंग हील्ड ऊपर की डायरेक्शन में जाएगी तो ये अपना ओपन सेट स्ट्रक्चर बनेगा। इसमें इसमें डाउप भी अपने आप फॉरवर्ड ऊपर की डायरेक्शन में होता है। डाउप ऊपर नीचे हो सकता है, डाउप को मूवमेंट मिल सकता है क्योंकि डाउप एक लूप के फॉर्म में है, ठीक है ना। तो डाउप जब बैक क्रॉसिंग हील्ड है तो, तो भी ऊपर जा सकता है और जब फ्रंट क्रॉसिंग हील्ड है तब भी ऊपर जा सकता है। तो डाउप के मूवमेंट दोनों हील्ड के साथ इन्फ्लुएंस हो सकते हैं। अब अपना है स्टैंडर्ड सेट। स्टैंडर्ड सेट कब बनेगा? जब हम स्टैंडर्ड हील्ड शाफ्ट को ऊपर उठाएंगे। तो ये तीन टाइप के सेट्स हो गए जो अपने Gauge लीनो फैब्रिक में बनते हैं। अब हमारा लिफ्टिंग प्लान, इसे समझने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। इस प्लान को समझ के ही हम आगे बढ़ सकते हैं। और ये जो लिफ्टिंग प्लान है जो बेसिकली ए, जो बॉटम डॉप है और टॉप डॉप के दोनों तीनों टाइप के जो स्टैंडर्ड प्लान है वो हमने समझाए हुए हैं लिफ्टिंग प्लान। इन्हें अगर हम समझ लेंगे और इन्हें याद करने की भी ज़रूरत है क्योंकि आगे जितनी भी वीप्स हैं वो इन्हीं लिफ्टिंग प्लान पे डिपेंड करेंगी। सबसे पहले हम लेते हैं bottom dowp structure. Bottom dowp structure हमने लिया है, इसे हम बड़ा करके देखते हैं। अगर हम देखें, अगर हम पहले पिक को देखते हैं, पहला वाला पिक क्या है, इस स्ट्रक्चर को हम देख रहे हैं जहाँ पहला वाला सिंबल है वो ऊपर वाला शेड है, जो अपना एच में शेड बना हुआ है वो पहले वाले पिक का शेड है। इसमें क्या है, अपना जो डाउप है वो फ्रंट क्रॉसिंग हील्ड के साथ ऊपर की डायरेक्शन में गया हुआ है। ये दिख रहा है डाउप ऊपर है, फ्रंट क्रॉसिंग हील्ड भी ऊपर है। तो इन्होंने क्या बोला है, इस जो लिफ्टिंग प्लान है, लिफ्टिंग प्लान में उन्होंने डाउप में क्रॉस लगाया हुआ है और फ्रंट क्रॉसिंग हील्ड में भी डॉट लगाया हुआ है। इसका मतलब ये दोनों अप डायरेक्शन में है। ठीक है, इतना समझ में आता है। अब हम पहले वाली रो को देखते हैं और आ, अब ये जो नॉर्मली बैक क्रॉसिंग हील्ड है, ये बी से रिप्रेजेंट किए, back crossing heeled bottom portion में है तो इन्होंने ब्लैंक छोड़ा हुआ है, ये डाउन है। और स्टैंडर्ड हील्ड भी बॉटम पोर्शन में है, इसका मतलब ये डाउन है तो इन्होंने ब्लैंक छोड़ा हुआ है। इसे देख सकते हैं, फिर से समझाते हैं। वन में क्या है, वन अपना पहला वाला पिक इंसर्ट हुआ, पहले वाले पिक में क्या है, जो अपना डॉप है और फ्रंट क्रॉसिंग हील्ड है वो अपर डायरेक्शन में है, मतलब अप है, तो दोनों अप हैं, क्रॉस और डॉट लगाया हुआ है उन्होंने। और ये बॉटम क्रॉसिंग हील्ड जो B bottom crossing sorry back crossing heeled B और स्टैंडर्ड क्रॉसिंग हील्ड दोनों बॉटम डायरेक्शन में है, तो ये दोनों डाउन है, इन्होंने ब्लैंक रखा हुआ है। अब हमारा ये वाला जो शेड है, हम देखने पे देख रहे हैं, ये हमारा क्रॉस्ड शेड है, ठीक है ना। हमने वहाँ पे देखा था कि जब क्रॉस शेड बनता है तो हमें ईजर को काम करना होता है। ये ई पोर्शन है, ईजर का पोर्शन है, तो ईजर क्या करेगा, ईजर काम कर रहा होगा, ईजर अपना काम कर रहा होगा, तो इन्होंने ईजर को डार्क किया है इस वाले शेड में, ठीक है, क्योंकि ये क्रॉस शेड है। ओके, अब हम चलते हैं दूसरे वाले पिक पे जो इन्होंने सिंबल दो से रिप्रेजेंट किया है, सिंबल दो से रिप्रेजेंट किया है। इसमें क्या है, जो जो डाउप है वो ऊपर की डायरेक्शन में है। यहाँ पे डाउप फ्रंट क्रॉसिंग हील्ड से ही ऊपर था, यहाँ पे बैक क्रॉसिंग हील्ड ऊपर की डायरेक्शन में गई, उसकी हेल्प से डाउप भी ऊपर गया हुआ है, तो डाउप अपर पोर्शन में है, यहाँ दिख रहा है, डाउ पपर है, ठीक है, तो हमने दूसरे में क्रॉस दिया हुआ है। बैक क्रॉसिंग हील और जो फ्रंट क्रॉसिंग हील्ड है वो डाउन है, तो यहाँ पे ब्लैंक है दूसरे में। और ये जो अपना बैक क्रॉसिंग हील्ड है ये अप डायरेक्शन में है, यहाँ दिख रही है अप डायरेक्शन में, तो यहाँ पे इन्होंने बिंदी का निशान लगाया हुआ है, सर्किल का निशान लगाया हुआ है। फिर इसके बाद ये अपना स्टैंडर्ड हील्ड है, ये डाउन है, तो यहाँ पे ब्लैंक रखा हुआ है, ठीक है ना। अब ये जो शेड है वो ओपन शेड है, तो ईजर काम नहीं करेगा, तो ईजर का ब्लैंक है। तो इस तरीके से इन्होंने लिफ्टिंग प्लान बनाए हैं, वन और टू दो बार इन्होंने वही रिपीट किया हुआ है। ये एक लिफ्टिंग प्लान है एक बीप का। ये इत, I think इतना समझ में आता होगा। अब हम दूसरे लिफ्टिंग प्लान पे चलते हैं जिसमें स्टैंडर्ड एंड भी काम करेगा अपना। पहला वाला एंड हमने एज it is लिया है, पहला वाला हमारा पिक ऐसा है, दूसरे प्लान में पहला वाला पिक यही इन्होंने डाला हुआ है। पहले वाले पिक में क्या है, अपना डाउप भी ऊपर गया था, फ्रंट क्रॉसिंग हील्ड भी ऊपर गई थी, तो फ्रंट क्रॉसिंग हील्ड डाउप के कर सिंबल उन्होंने दिया है, ये दोनों अप हैं। फिर इसके बाद बैक क्रॉसिंग हील्ड का दिया है, बैक क्रॉसिंग हील्ड डाउन है और स्टैंडर्ड हील भी डाउन है, तो उस हिसाब से ये इन्होंने ब्लैंक दिया है। और ये क्रॉस शेड था तो यहाँ पे ईजर काम कर रहा है, ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए I think. अब हम चलते हैं, अब हम चलते हैं सेकेंड पिक पे। सेकेंड पिक इन्होंने इसमें दिखाया है, सेकेंड पिक जो तीर का निशान लगा हुआ है वो है, सेकेंड पिक पे तीर का निशान यहाँ लगा हुआ है नीचे वाले डायरेक्शन में। इसमें क्या है, डी और एफ मतलब डॉप और फ्रंट क्रॉसिंग हील बॉटम पे है, मतलब डाउन है, तो इन्होंने डॉप और फ्रंट क्रॉसिंग हील्ड को डाउन किया हुआ है। अपना बैक क्रॉसिंग हील्ड भी डाउन है, तो इन्होंने यहाँ डाउन किया हुआ है। अब अपनी जो स्टैंडर्ड हील्ड है यहाँ अप डायरेक्शन में है, तो स्टैंडर्ड हील्ड को इन्होंने अप करके कलर किया हुआ है। और सिंस ये स्टैंडर्ड शेड या ओपन शेड है, ये भी ओपन शेड है, तो ईजर काम नहीं करेगा, तो यहाँ ब्लैंक लिया हुआ है। इसमें I think किसी को भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए। तीसरा वाला पिक इन्होंने लिया है, ये वाला पिक। इसमें क्या है, तीसरे वाले पिक में ये वाला शेड इन्होंने लिया है। इसमें क्या है, डाउ अप है, डाउ अप है, फ्रंट क्रॉसिंग हील डाउन है, फ्रंट क्रॉसिंग हील डाउन है, बैक क्रॉसिंग हील्ड अप है, बैक क्रॉसिंग हील्ड अप है, और इसमें जो नेक्स्ट वाला जो स्टैंडर्ड क्रॉसिंग हील्ड है वो डाउन है, ठीक है, स्टैंडर्ड क्रॉसिंग हील डाउन है। सिंस ओपन शेड है तो ईजर इन्होंने ब्लैंक रखा हुआ है। I think lifting plan में अभी किसी को दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ये पूरी तरह से समझ में आता है, ठीक है। ऐसे ही अब हम चलते हैं जो है अपना इस इनके जो तीन टाइप के जो शेड हमने इसमें बताए थे, तीनों टाइप के शेड हमें याद करने की ज़रूरत है, क्योंकि यहाँ पे यहाँ पे जब तीनों शेड याद होंगे तो हमें आगे वीव बनाने में आसानी होगी। अब यहाँ पे यहाँ पे चलते हैं अपना टॉप डाउपिंग पे। टॉप डाउपिंग में क्या है, पहला शेड इन्होंने लिया है, इन्होंने क्या लिया है पहला शेड में अपना जो फ्रंट क्रॉसिंग हील्ड सबसे पहले नंबर पे लिए, फ्रंट क्रॉसिंग हील्ड पहले नंबर पे है, फिर इसके बाद डाउप है, फिर इसके बाद बैक क्रॉसिंग हील्ड है, फिर इसके बाद स्टैंडर्ड हील्ड है, फिर यहाँ ईजर है। ठीक है, अब हम पहला वाला पिक है जो तीर के निशान से लिख रहा है, जो पहले वाला शेड को रिप्रेजेंट कर रहा है, इसमें डाउप भी डाउन है और फ्रंट क्रॉसिंग हील्ड डाउन है, डाउप डाउन है, फ्रंट क्रॉसिंग हील्ड डाउन है, तो दोनों ब्लैंक हैं। और इसमें बैक क्रॉसिंग हील्ड अप है और स्टैंडर्ड हील्ड अप है, बैक क्रॉसिंग हील्ड अप है, स्टैंडर्ड हील्ड अप है। ठीक है, तो इन्होंने दोनों को डार्क किया हुआ है। अब यहाँ पे जो शेड बन रहा है वो क्रॉस शेड बन रहा है, तो ईजर काम करेगा, तो इन्होंने ब्लैंक ईजर को कलर किया हुआ है। अब हम चलते हैं सेकंड नंबर के पिक पे, जो सेकंड नंबर का पिक यहाँ पे शो हो रहा है। सेकंड नंबर के पिक पे क्या शो कर रहा है वो है वो यहाँ पे क्या है, डाउप, यहाँ पे फ्रंट क्रॉसिंग हील्ड अप है, फ्रंट क्रॉसिंग हील्ड को हम अप ले गए हैं, जबकि डाउप क्या है वो फॉरवर्ड होके नीचे आ गया है, तो फ्रंट क्रॉसिंग हील्ड अप है, डाउप डाउन है, बैक क्रॉसिंग हील्ड डाउन है, ये ब्लैंक है बैक क्रॉसिंग हील्ड का, यहाँ स्टैंडर्ड हील्ड अप है, स्टैंडर्ड हील्ड अप है, तो वही इन्होंने शो किया है। तो इस हिसाब से हम ये लिफ्टिंग प्लान समझ सकते हैं, वन और टू रिपीटेड है। हम चौथे वाले में चलते हैं। इन्होंने पहला वाला पिक क्या लिया है, पहला वाला पिक सिमिलर इस शेड का पिक है जो इन्होंने कॉपी किया हुआ है, वो उसको हम फिर से नहीं चलेंगे। दूसरा वाला पिक को हम समझते हैं, इसमें क्या है, फ्रंट क्रॉसिंग हील्ड और डाउप दोनों अप डायरेक्शन में यूज किए हैं, दोनों अप हैं, बैक क्रॉसिंग हील्ड भी अप है, बैक क्रॉसिंग हील्ड अप है, स्टैंडर्ड हील्ड डाउन है, स्टैंडर्ड हील्ड डाउन है, और शेड ओपन है तो ईजर काम नहीं करेगा। तीसरा वाला pick similar to, similar to second वाले प्लान के है, तो वो वही इन्होंने रखा हुआ है। चौथा वाला pick similar to second pick के है, तो इसमें I think किसी को दिक्कत नहीं होनी चाहिए, लिफ्टिंग प्लान समझ में आते हैं। अब हम चलते हैं आगे।
अब कंपैरिजन ऑफ gauge और लीनो वीव। Gauge और लीनो वीव में कंपैरिजन क्या है? जो gauge और लीनो वीव है वो बेसिकली सेम टाइप का स्ट्रक्चर है। अब जो gauge स्ट्रक्चर है उसमें क्या है, उसमें जो क्रॉसिंग एंड है वो हर पिक पे क्रॉस करते हैं, ठीक है ना। हर पिक पे क्रॉस करके अपर पोर्शन में आ जाते हैं या बॉटम पोर्शन में आ जाते हैं, वो डिपेंड करता है, ठीक है ना। और जो अपना लीनो वीव है, लीनो वीव में क्या रहेगा, जो क्रॉसिंग एंड है वो हर पिक पे क्रॉस नहीं करेगा, वो ए, कुछ पिक पे क्रॉस करेगा, कुछ पिक पे क्रॉस नहीं करेगा। मतलब ए, जो स्ट्रक्चर वाइज बनेगा वो more perforated, more porous structure of gauze fabric का होता है, लीनो फैब्रिक थोड़ा डेंस फैब्रिक होता है। अब हम चलते हैं स्ट्रक्चर्स के ऊपर, किस हिसाब से स्ट्रक्चर होता है ए, वो उस पर हम चलते हैं, ध्यान देने की ज़रूरत है। ये हमने सारे में बॉटम डाउपिंग यूज़ की है। बॉटम डाउपिंग हम देख रहे हैं, ये जो हमने जो ड्राफ्ट बना हुआ था वो हमने ड्राफ्ट को थोड़ा सा वर्टिकली इंक्लाइंड कर दिया है, क्योंकि हर एक रो के लिए ये ड्राफ्ट काम करेगा, ठीक है। तो ये हमने बॉटम डाउपिंग यूज की है, इसे ध्यान देने की ज़रूरत है। अब इसमें क्या है, ये अपना है डाउप। डाउप।